Federation of Jharkhand chamber of commerce and industries, जिसको नॉर्मली लोग Chamber कहते हैं, ये झारखंड के व्यापारियों और उद्योगपतियों की शीर्ष संस्था है, सुप्रीम बॉडी है और एक इस्टेब्लिश संस्था है, अपना इंफ्रास्ट्रक्चर है और सरकार के साथ इसका रेगुलर कम्युनिकेशन इंटरेक्शन होता है, जो व्यापारियों को या व्यापार की नीतियों को, टैक्सेशन सिस्टम को प्रभावित करता है, उस सब में अपनी राय भी देता है और सरकार भी समय समय पर राय लेती है और व्यापारियों की समस्याओं के लिए लड़ाई भी करता है और सारे व्यापारी झारखंड के, चाहे इसके मेंबर हो या न हो, इसको मान्यता देते हैं। और इतने वर्षों से Chamber चल रहा है और इसमें डायरेक्ट चुनाव हो रहे हैं, अभी चुनाव हो रहे हैं, चुनाव के चलते Chamber चर्चा में है और हर साल चुनाव होते हैं। एक बहुत पॉजिटिव बात है कि यहाँ पर हर वर्ष चुनाव होते हैं, कंपनी एक्ट में रजिस्टर्ड है और उसके नियम के तहत चुनाव होते हैं और व्यापारी अपने प्रतिनिधि को चुन करके भेजते हैं, वही प्रतिनिधि फिर साल भर Chamber की गतिविधियों का संचालन करता है और नेतृत्व भी करता है। हाँ, चुनाव का जो सिस्टम है, उस सिस्टम में पहले भी बहुत पहले भी चर्चा हुई थी कि चूँकि इक्कीस आदमी का टीम बनता है, इक्कीस आदमी को चुनना होता है और इक्कीस वोट देना अनिवार्य होता है। आप बीस दे दिए तो वोट रिजेक्ट, बाईस कर दिए तो वोट रिजेक्ट। तो इसमें क्या होता है कि जो इक्कीस आदमी का जो माने गुटबाजी को बढ़ावा मिलता है, ऐसा व्यक्ति जो इक्कीस ऐसे व्यक्तियों को अपने साथ जोड़ सकता है कि इंडिविजुअली जीत सकें, वो अध्यक्ष बनता है। और होना ये चाहिए, मैं भी जब पहले यहाँ के नेतृत्वकर्ताओं में शामिल था तो मैंने प्रपोजल भी दिया था, हालांकि वो नहीं पास हो पाया, कि अध्यक्ष का चुनाव डायरेक्ट होना चाहिए। वोटर जो है, मेंबर जो है, वो डायरेक्ट अध्यक्ष के लिए वोट करे तो जो व्यापारियों का सीधा प्रतिनिधि होगा वो अध्यक्ष बनेगा और अध्यक्ष का उस समय में महत्व भी रहेगा। सरकार को भी ध्यान देना होगा कि सीधा चुन के अगर आया तो उसका पावर उसके हाथ में ज़्यादा है, उसमें आत्मविश्वास भी ज़्यादा रहेगा, गट्स भी ज़्यादा रहेगा। और इक्कीस आदमी का चुनाव हो, चूँकि कंपनी एक्ट है तो डायरेक्टर चाहिए इक्कीस, जो उसका एक्ट है, लेकिन इसमें ये एक बदलाव होना चाहिए। गुटबाजी, इससे गुटबाजी बढ़ती है। अब एक गुट जीत के आ गया तो दूसरा गुट भी तो इंटरेस्टेड है जो इक्कीस आदमी का टीम बनाया, और अभी तो संतावन आदमी, तीन गुट हैं, तो दूसरा गुट काम करने सकता है या नहीं करने सकता या उसको इन्वॉल्व नहीं किया जाता तो वो तो एक तरह से आउट हो गया, जबकि इंटरेस्टेड है। सारे लोगों को साथ में लेकर के काम करना ये भी होना चाहिए। तो Chamber में गुटबाजी खत्म करने का एक रास्ता है कि इसका इलेक्शन, और दूसरा यहाँ फंड। देखिए, व्यापारियों की संस्था, उद्योगपतियों की संस्था, लेकिन गरीब संस्था है। आज किसी ट्रेड यूनियन का बात कीजिए, लेबर यूनियन का बात कीजिए, तो गरीबों की संस्था लेकिन अमीर संस्था, वहाँ फंड रहता है। यहाँ तो केवल मेंबरशिप का जो पैसा है उसमें भी लाइफ मेंबर है, आधा से ज़्यादा लोग जो एक बार दे दिए और बन गए, अब वो एफडी के रूप में जमा, उसका इंटरेस्ट आता है। बाकी जो ऑर्डिनरी मेंबर वो साल के साल पैसा देते हैं, उससे चैम्बर चलता है। तो आय के और साधन, बजाय इसके कि कभी कभी चर्चा चलती है कि लाइफ मेंबर पर भी कुछ लेवी लगा दिया जाए, कुछ लगा दिया, जो कि टेक्निकली गलत होगा। और कुछ साधन, इतनी बड़ी प्रॉपर्टी है तो और भाड़ा पे हॉल दिया जाता है तो वो सब और आय के साधन बनाने चाहिए ताकि चैम्बर की गतिविधियों को और ज़्यादा द्रुत गति से संचालित किया जा सके। इस पर दिमाग लोगों को लगाना होगा, सब व्यापारी जीत के आ रहे हैं तो आय के और साधन बना सकते हैं, बजाय इसके कि लेवी लगावें। और ये गुटबाजी खत्म हो, इसके लिए भी कोई ना कोई ऐसा टेक्निकल रास्ता निकालना चाहिए कि जिसमें गुटबाजी न हो, जिसमें से एक सुझाव मैंने दिया है कि प्रेसिडेंट का डायरेक्ट इलेक्शन हो। इस ढंग की बातें और करने की ज़रूरत है चैम्बर में, ताकि चैम्बर और मजबूत हो और व्यापारियों का सही प्रतिनिधित्व एक तरह से उसमें से निकल के आवे।